नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सिखेंगे MCV जैसे हमारी MCV होती है उसको सिंगल पोल, टू पोल, थ्री पोल और फोर पोल क्यों बोलते हैं जो हमारी सिंगल पोल MCV मतलब एक MCV को सिंगल पोल MCV बोलते हैं यह पोल अपना और इसको MCV, MCV की फुल पोल मा बढ़ी मैनूचर सर्किट ब्रेकर ओके, यह अपनी इदर इन्पूट है और यह आउटपूट है यह 6 अंपियर के MCV है 6 अंपियर इदर हमारी लाइन कनेक्ट हो जाएगी और इदर अपना लोड और यह अभी ओफ कंडिशन में इसको ओन कर देंगे यह ओन दिखाएगी इदर और जैसी निच्छे अपनी होगी तो यह अपना ओफ हो जाएगी अब हम इसमें लोड यानि की एक बलफ लगा कि दिखाएगे देखेंगे की लोड इधर हम अपना good भेफेज कनेक्ट कर देंगे और इधर अपना Jap यानिकि बलब कि जो बलब से वायरेर्र निकली और इदर कनेक्ट कर देँ और पेज में प्रेद Y आएग आपना वह कनेक्ट कर दिया औप्ड़ों में हमारा लोड़ किया और यह नूटल रेक्ट जो अपना नूटल है उसमें कनेक्ट कर देंगे और यह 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 लो कलर की यह रहते हैं अ कि हमने इसमें फेज और नूटल दोनों कनेक्ट कर दिए यह नूटल और यह इधर फेज कनेक्ट कर दिया mcb के आउटपुट में हमने लोड की जगा अपना एक led lamp यूज किया है अब हम इसको ओन करते हैं यह देखिए अपना बलब जल गया यह ऐए led बलब अब हमारी mcb क्यों लगाते है mcb इसलिए लगाते हैं न हमारी पहले क्या करते थे mcb की जगए जब mcb हम क्या करते थे अब उसकी जग हम MCB यूज़ करते हैं MCB में क्या होता है कोई भी short circuit होता है तो MCB हमारी trip कर देती है trip हो जाती है यानि कि आगे power cut हो जाती है overload में भी trip करेगी जैसे हमारा अभी यह 6 ampere की है अगर यहाँ 6 ampere से ज़्यादा है current आए जाए flow करेगा तो हमारी MCB trip को हो जाएगी हमको पता लगा कि overload है अगर हमारा कहीं short circuit होता है by chance आगे MCB के output में जो हमारा load में तो यह MCB trip हो जाएगी और हमको पता लग जाएगा हमारा कहीं short circuit है जैसे इसको उन करेंगे दुबारा trip हो जाएगी ठीक है ओके दोस्तों आज की वीडियों बसित रहा है देखते रही सिखते रहे हमारे चैनल देशी इलेक्ट्रिकल जैहिंद